हेलो गाइज, अगर आप अपने Facebook Page को डिलीट या Deactive करना चाहते हैं तो अपने फेसबुक को ओपन करें। ओपन करने के बाद अपने Facebook Page की प्रोफाइल को ओपन करें। प्रोफाइल पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दो सेटिंग दिखाई देगी। एक सेटिंग आपको नीचे दिखाई देगी और एक सेटिंग आपको प्रोफाइल के पास सर्च बार के पास सेटिंग दिखाई देगी। आप किसी पर भी क्लिक कर सकते हैं। तो मैं ऊपर वाली सेटिंग के ऊपर क्लिक कर लेता हूँ वो पेज सेटिंग पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एक्सेस एंड कंट्रोल, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा Deactive एंड डिलेशन, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देगा, Deactive पेज या डिलीट पेज। आपको Deactive करना है डिलीट, तो मैं डिलीट पर ऑप्शन डिलीट डिलीट वाले पर ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ और कंटिन्यू कर लेता हूँ। यहाँ पर आपको पांच ऑप्शन दिखाई देगा कि आप अपना Facebook Page delete क्यों करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले वाले पे क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आगे ऑप्शन आया तो इस पर हम कंटिन्यू कर लेते हैं। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर हम अप, अपना कोई भी डाटा या कोई भी अपनी फेसबुक पेज की इंफॉर्मेशन है तो हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर कोई भी आपको डाउनलोड नहीं करनी तो कंटिन्यू वाले पे क्लिक कर लेना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपना फेसबुक पेज का या फेसबुक प्रोफाइल का जो पासवर्ड है वो फिल कर लेना है। डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और दोबारा delete tag mention page and information और कंटिन्यू कर लेते हैं। कंटिन्यू करने के बाद डिलीट पेज डिलीट पेज पे क्लिक कर लेते हैं। तो हमारा पेज डिलीट हो चुका है। अपनी फेसबुक पेज की जो मेन प्रोफाइल है वो ओपन हो चुकी है और पेज अपना डिलीट हो चुका है। आप देख भी सकते हो यहाँ पर कोई भी पेज यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा। आप देख सकते हो ये हमारा पेज डिलीट हो चुका है और अपना कोई भी नया पेज बनाना चाहते हैं तो क्रिएट वाले पे क्लिक आप कर सकते हो। नया पेज यहाँ पर क्रिएट हो सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Tech Mention, धन्यवाद।